मित्रों नमस्कार, Hindikunj डॉट कॉम में आपका स्वागत है। नया साल 2019 दस्तक देने वाला है। नया साल नई उम्मीदों व नई सफलताओं का प्रतीक होता है। यदि हम कुछ दृढ़ संकल्प होकर कुछ पाने के लिए तैयार हो जाएं तो नया साल 2019 हमारी उम्मीदों को जरूर पूरा करेगा। नया साल एक नई शुरुआत को दिखाता है और हमेशा आगे बढ़ने की सीख देता है। पुराने साल में हमने जो किया, सीखा, सफल या असफल हुए, जो भी हुआ, उनसे सीख लेकर एक नई उम्मीद के साथ आगे बढ़ना चाहिए। जिस प्रकार हम पुराने साल के समाप्त होने पर दुखी नहीं होते, बल्कि नए साल का स्वागत बड़े उत्साह और खुशी के साथ करते हैं, उसी तरह जीवन में बीते हुए समय को लेकर हमें दुखी नहीं होना चाहिए। जो बीत गया उसके बारे में सोचने के अपेक्षा आने वाले अवसरों का स्वागत करें और उनके जरिए जीवन को बेहतर बनाने की, की कोशिश करें। नए साल की खुशी में कई स्थानों पर पार्टी आयोजित की जाती है, जिसमें नाच गाना और स्वादिष्ट व्यंजनों के साथ मज़ेदार खेलों के साथ मनोरंजन किया जाता है। कुछ लोग धार्मिक कार्यक्रमों का आयोजन कर ईश्वर को याद कर नए साल की शुरुआत करते हैं। चूँकि साल नया है, इसलिए नई उम्मीदें, नए सपने, नए लक्ष्य और नए आइडियाज़ के साथ इसका स्वागत किया जाता है। नया साल मनाने के पीछे मान्यता यह है कि साल का पहला दिन अगर उत्साह और खुशी खुशी मनाया जाए तो साल भर इसी उत्साह और खुशियों के साथ बीतेगा। तो हम भी यही कामना करते हैं कि आपका नया साल 2019 बहुत खुशी और अच्छे से बीते। नए साल के इस दौर में कभी तो ऐसी हवा चले, कौन कौन कैसा है तो पता चले। नौ वर्ष की पावन बेला में यही शुभ संदेश हर दिन आए आपके जीवन में लेकर खुशियां विशेष। दोस्तों, Hindikunj डॉट कॉम की तरफ से आप सभी को नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, Hindikunj चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।